जिस तरह से पिछले कई दिनों से एक चर्चा चल रही है कि कांग्रेस पार्टी Hanuman Beniwal की पार्टी राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी से गठबंधन करके अपने उम्मीदवार की घोषणा करेगी, लेकिन कांग्रेस का ही एक धड़ा ऐसा है वो कतई ये नहीं चाहता है कि Hanuman Beniwal के साथ कांग्रेस गठबंधन करे, जिसमें प्रमुख रूप से जो नाम आया है वो है बाड़मेर से आने वाले कांग्रेस के नेता Harish Chaudhary. और Harish Chaudhary और Hanuman Beniwal की अदावत किसी से छुपी हुई नहीं है और जब भी मौका मिलता है Hanuman Beniwal Harish Chaudhary पर तंज कसे बिना नहीं रहते। और दूसरी ओर अगर मौका मिले तो Harish Chaudhary भी Hanuman Beniwal को आड़े हाथों लेने में कतई पीछे नहीं सरकते हैं। लेकिन आज जिस तरह से कांग्रेस ने अपनी पहली सूची जारी की है उसमें राजस्थान से एक भी टिकट की घोषणा, लोग ये उम्मीद लगाए बैठे थे कि 5 से 10 सीटों पर कांग्रेस के उम्मीदवारों की लिस्ट आ सकती है जिसमें राजस्थान के नाम शामिल होंगे। लेकिन सवाल अभी भी यही है कि क्या कांग्रेस पार्टी राजस्थान में गठबंधन करके चुनाव लड़ेगी या खुद अपने दम पर राजस्थान की 25 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रही है। लोगों का ऐसा मानना है कि अशोक गहलोत ये चाहते हैं कि Hanuman Beniwal के साथ गठबंधन हो जाए और आरएलपी कांग्रेस के गठबंधन होने के कारण Nagaur सीट पर तो कांग्रेस को फायदा मिलेगा ही, इसके अलावा कई ऐसी अन्य सीटें हैं जिस पर कांग्रेस जीत का परचम लहरा सकती है। और खास सबसे बड़ी बात जो निकल कर आ रही है वो यह है कि पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत अपने बेटे वैभव गहलोत को किसी भी सूरत में चुनाव जिताना चाहते हैं और वो चुनाव जीतने के पीछे Hanuman Beniwal उनके सारथी बनकर सामने आ सकते हैं। और अगर कांग्रेस और आरएलपी का गठबंधन हुआ तो अशोक गहलोत निश्चित तौर पर अपने बेटे वैभव गहलोत को जोधपुर से ही चुनाव लड़वाएंगे। और अगर गठबंधन नहीं होता है तो कयास ये लगाए जा रहे हैं कि वैभव गहलोत को जालोर से टिकट दी जाएगी और जालोर से वैभव गहलोत तैयारी भी शुरू कर चुके हैं। लेकिन कांग्रेस का एक धड़ा है जो ये नहीं चाहता कि Hanuman Beniwal के साथ कांग्रेस का गठबंधन हो। अब देखते हैं कि अशोक गहलोत इस गठबंधन में कामयाब होते हैं या sachin pilot और उनके समर्थक इस गठबंधन को लेकर क्या सोचते हैं और उनकी क्या रणनीति है, ये अभी पर्दे के पीछे खेल चल रहा है। लेकिन Nagaur की बात की जाए तो Nagaur में जिस तरह से भारतीय जनता पार्टी ने Jyoti Mirdha को टिकट देकर मैदान में उतार दिया है, लेकिन Jyoti Mirdha को अगर कोई टक्कर दे सकता है तो वो ये माना जा रहा है कि Hanuman Beniwal ही है, उनको टक्कर दे सकते हैं और वो भी गठबंधन होने के बाद मजबूत कैंडिडेट के रूप में उनके सामने उम्मीदवार हो सकते हैं। और जिधर ज़्यादा झुकाव जाट मतदाताओं का हुआ, जीत उसी के खाते में जाने वाली है। जिस तरह से माना जा रहा है कि भाजपा की टिकट जीत की गारंटी है, वो Nagaur में ऐसा नहीं होता हुआ दिखाई देता है अगर Hanuman Beniwal के साथ कांग्रेस का गठबंधन हो गया तो, क्योंकि Jyoti Mirdha भी ये कतई नहीं चाहते कि ये चुनाव भी वे किसी सूरत में हार जाएं, क्योंकि दो चुनाव लोकसभा के और एक चुनाव विधानसभा का Jyoti Mirdha हारने के बाद पूरी तरह से सतर्क होकर और मुस्तैद होकर ये चुनाव लड़ना चाहती है और किसी भी कीमत पर यह चुनाव जीतना चाहती है। और उनकी जीत में अगर कोई कांटा है तो वो है Hanuman Beniwal. अगर कांग्रेस और आरएलपी का गठबंधन नहीं होता है तो कांग्रेस के उम्मीदवार के लिए Hanuman Beniwal क्या करेंगे? क्या वे खुद चुनाव लड़ेंगे या Hanuman Beniwal कांग्रेस के उम्मीदवार को समर्थन देंगे? ये भी एक दिलचस्प पहलू होगा। लेकिन देखना है कि Hanuman Beniwal कांग्रेस से गठबंधन करने में कामयाब रहते हैं या कांग्रेस का एक धड़ा जो ये नहीं चाहता है कि Hanuman Beniwal की पार्टी के साथ गठबंधन हो, वे कामयाब होते हैं कि ये गठबंधन नहीं हो। लेकिन ज़्यादातर राजनीतिक जानकार ये मान रहे हैं कि गठबंधन होने के कारण कांग्रेस मजबूत होगी, लेकिन Hanuman Beniwal पर भरोसा करना सबसे बड़ा सवाल है, क्योंकि उन्होंने पिछले चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के साथ गठबंधन किया और एनडीए के उम्मीदवार बनकर वे चुनाव जीत गए। लेकिन चुनाव जीतने के बाद, भाजपा का कब्जा होने के बाद, किसान आंदोलन के बाद उन्होंने गठबंधन तोड़ दिया। तो इस बात की गारंटी कौन दे कि Hanuman Beniwal कांग्रेस के साथ बने रहेंगे या वो चुनाव जीत कर आते हैं तो उसके बाद में क्या सिचुएशन रहती है, क्या स्थिति बनती है, क्या सीटों का गणित रहता है, उस सूरत में वो कांग्रेस के साथ रहेंगे या नहीं रहेंगे, ये बड़ा सवाल है। और इसी बात को लेकर कांग्रेस का कोई नेता ये रिस्क नहीं लेना चाहता कि Hanuman Beniwal उनके साथ आए और जीतने के बाद वो पार्टी छोड़कर किसी कहीं और चला जाए। तो कुल मिलाकर देखा जाए तो पूरे राजस्थान में राजनीतिक जानकार और नेताओं की नज़र Nagaur सीट पर है कि Nagaur से क्या कांग्रेस अपना स्वतंत्र उम्मीदवार उतारती है, क्या Hanuman Beniwal के साथ मिलकर वे चुनाव लड़ते हैं। इस बात को लेकर सवाल एक ही है कि कब Nagaur की सीट की घोषणा होती है। लेकिन अब 11 मार्च तक ऐसा लगता है कि कोई भी सूची नहीं आएगी और जब सूची आएगी तो उसमें Nagaur का नाम शामिल होगा या नहीं होगा, ये भी एक बड़ी बात होगी। कुल मिलाकर यह कहा जा सकता है कि Nagaur लोकसभा सीट की चार विधानसभा सीट ऐसी है जहां से फिलहाल कांग्रेस के विधायक हैं, जिनमें लाडनू, मकराना, खुद Nagaur और परबतसर, इन चार विधानसभा सीटों पर जो विधायक हैं वो अपने कार्यकर्ताओं को क्या इशारा करेंगे, ये सबसे बड़ी बात होगी। क्योंकि रामनिवास गावड़िया को हराने के लिए Hanuman Beniwal ने लच्छाराम बडारडा को आरएलपी से वहां पर मैदान में उतारा था। वहीं दूसरी ओर जाकिर हुसैन को जिताने के लिए वहां पर Hanuman Beniwal ने अपने उम्मीदवार को टिकट देकर उतारा था और उसी की वजह से जाकिर हुसैन के साथ आराम से चुनाव जीत गए थे, बड़े अंतराल से जीत गए थे। इसी तरह से लाडनू के विधायक मुकेश भाकर को जिताने के लिए Hanuman Beniwal ने यहाँ पर उम्मीदवार नहीं उतारा था और उसी वजह से Hanuman Beniwal के कारण ही मुकेश भाकर भी आराम से जीत गए थे, क्योंकि जाट मतदाताओं में विभाजन नहीं हुआ। और इसी तरह से Nagaur विधानसभा सीट पर भी Jyoti Mirdha के सामने हरेंद्र मिर्धा को चुनाव जिताने के लिए Hanuman Beniwal ने कोई उम्मीदवार नहीं उतारा और पर्दे के पीछे से उन्होंने Jyoti Mirdha को हराने के लिए हरेंद्र मिर्धा का सहयोग किया था, ये भी जग जाहिर है। और इसके अलावा डीडवाना के पूर्व विधायक चेतन डूडी भी ये मानते हैं कि उन्हें हराने के लिए उनका बैकडोर से यूनुस खान के साथ समर्थन रहा है, इसी वजह से वे चुनाव हारे हैं। तो क्या चेतन डूडी भी गठबंधन होने के बाद Hanuman Beniwal को सहयोग करेंगे या नहीं करेंगे, ये भी बड़ी बात होगी। साथ ही मंजू मेघवाल के सामने भी जिस तरह से आरएलपी के उम्मीदवार ने ताल ठोकी थी और इसी वजह से वे चुनाव हार गई थी, तो ये माना जा रहा है कि मंजू मेघवाल भी Hanuman Beniwal का सहयोग करेगी या नहीं करेगी, ये भी बड़ी बात होगी। अब देखते हैं कि Nagaur में क्या समीकरण बनते हैं, किसके पक्ष में बनते हैं। जिस तरह से आमतौर पर यह माना जा रहा है कि भाजपा की टिकट जीत की गारंटी है, लेकिन Nagaur में सवाल यही है कि Hanuman Beniwal के साथ कांग्रेस गठबंधन करती है, उसके बाद क्या समीकरण बनते हैं, उसके बाद ही तय होगा किसकी जीत होगी, किसकी हार होगी। और देखते रहिए राजस्थान।